आज की इस वीडियो में मैं आपको Investor और इसकी types का बेसिक कॉन्सेप्ट इजी वे में एग्जांपल के साथ बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। देखिए, Investor वो पर्सन होता है जो अपने फाइनेंस को, अपने पैसे को, अपने कैपिटल को किसी ऐसी जगह पे डालता है जिससे उसे कुछ गेन मिले, कुछ उसे अर्न हो, लाइक कुछ डिविडेंड मिले, कोई प्रॉफिट मिले। जैसे किसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर देना, उससे रेंट आता रहे या प्रॉपर्टी की वर्थ बढ़ जाए, लाइक किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर देना, कोई शेयर्स कंपनी के ख़रीद लेना। तो ये जो काम कोई भी पर्सन करता है, किसी प्रॉपर्टी में डालता है, किसी शेयर्स को ख़रीद लेता है, ताकि उसका मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट मिले, उसको हम Investor बोलेंगे। अभी Investor के आगे कुछ types हैं, जिससे सबसे पहले आ जाता है अक्रेडिटेड Investor. अक्रेडिटेड Investor वो Investor होते हैं जिसमें सबसे पहले इसकी आगे तीन types हैं, जिसमें पहली टाइप है इसकी Angel Investor. Angel Investor नाम से पता चल रहा है, वो पर्सन या वो पर्सन जिसकी नेटवर्थ बहुत हाई है, जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, जो किसी इंडिविजुअल इंडिविजुअल में इन्वेस्ट कर रहा है, लाइक किसी नए स्टार्टअप में इन्वेस्ट कर रहा है, खुला पैसा लेके आ रहा है और नया स्टार्टअप है उसमें डाल दिया पैसा, उसने उसे चालू चालू कर दिया, तो वो एक फरिश्ता बन के आया है। तो इसलिए हम इसे कहते हैं Angel Investor, जो फरिश्ता है, नए स्टार्टअप के लिए पैसा लेके आया, उसको चालू करके बिजनेस को दे दिया है। वो वैसे फ्री में तो नहीं करेगा, उसे कुछ अर्न करेगा, उसे कोई प्रॉफिट लेगा। आगे आ जाता है Venture Capitalists. ये वो Investor होता है जो कंपनी नई नई स्टार्ट होती है या कंपनी ऐसी जो नई नई अर्ली स्टेजेस पे होती हैं, बट उसे नज़र आ जाता है यार ये कंपनी आगे चलेगी, ये कंपनी ग्रो करेगी, या कोई ऐसी कंपनी जो नई स्टार्ट हुई है, इनिशियल स्टेज है उसकी, तो ये उसके साथ पैसा इन्वेस्ट कर देता है, इसको हम Venture Capitalists बोलते हैं। ठीक है, आगे अक्रेडिटेड Investor की तीसरी जो टाइप है वो है Private Equity Investor. ये क्या होता है कि ये Investor वो Investor होता है जो प्राइवेट कंपनीज़ की इक्विटी खरीदता है। इक्विटी क्या होती है? ऑनरशिप। लाइक अगर लाख रुपए की एक बिज़नेस है तो उसमें पचास हज़ार आपने इन्वेस्ट कर दिया, तो आप पचास हज़ार की आपके पास इक्विटी है, ऑनरशिप है। तो वो क्या करता है, Private Equity खरीदता है, उसको हम Private Equity Investor बोलते हैं। लाइक प्राइवेट कंपनीज में उनकी ऑनरशिप खरीदता है। अगर कंपनी की वर्थ है एक करोड़ तो डाल दिया पचास लाख के, भाई मैं भी इसमें फिफ्टी परसेंट हिस्सेदार हूँ, उसको हम Private Equity Investor बोलते हैं। ये इसकी तीसरी टाइप है, किसकी? अक्रेडिटेड Investor की। आगे आ जाता है non accredited Investor. Non accredited Investor like उसमें लाइक क्राउड फंडिंग Investor आ जाते हैं। ठीक है, जो क्राउड फंडिंग Investor होते हैं, लाइक इन्वेस्टिंग करते हैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे, जैसे किक स्टार है, उधर क्या होता है कि उधर डिफरेंट लोग आते हैं, उधर अपना एक बिजनेस मॉडल बताते हैं, उस बिज़नेस मॉडल को देखते हैं सारे Investor, और देखते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने अपना कोई बिजनेस मॉडल है, मुझे इन्वेस्टमेंट इकट्ठी करनी है, उन्हें फंडिंग इकट्ठी करनी है, तो मैं जाके उस प्लेटफॉर्म पे, जैसे किक स्टार बहुत मशहूर एक प्लेटफॉर्म, उधर जाके अपना मॉडल शेयर करता हूँ, तो उधर बंदे बैठे होते हैं बिज़नेस को देखने वाले, तो वो देख के जो पैसा डालते हैं उसको हम बोलते हैं, उधर से जो बिज़नेस में देख के जो पैसा डालेगा ना पर्सन, फॉर एग्जांपल मैंने कोई बिज़नेस शेयर किया है तो वो किक स्टार से कोई पर्सन आया, उसने मेरे बिज़नेस में पैसा डाल दिया, वो मोटिव उसका ये है कि मुझे भी प्रॉफिट मिले, तो वो क्या होगा, क्राउड फंडिंग Investor हम उसको बोलेंगे, ठीक है, जिसमें क्राउड से मुराद है कि बहुत ज़्यादा लोग जो है वो इन्वेस्ट करते हैं। लाइक किसी ने दस हज़ार दे दिया, किसी ने एक लाख दे दिया, तो क्राउड मिल के जो है ना आपके बिजनेस को प्रमोट करता है, इसलिए उसको क्राउड फंडिंग Investor बोलते हैं, जो नॉन अक्रेडिटेड Investor की पहली टाइप है। इसकी सेकंड टाइप जो है वो Retail Investor आ जाता है। Retail Investor वो Investor होता है जो लाइक किसी सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करता है, ठीक है, सिक्योरिटीज़ की बाइंग सेलिंग करता है, लाइक शॉर्ट लेवल के लिए कोई शेयर्स ख़रीदे, थोड़े से ऊपर गए बेच के साइड पे, कोई स्टॉक क्रिप्टो करेंसी ख़रीद ली, थोड़ी सी ऊपर गई बेच के साइड पे, उसको हम Retail Investor बोलते हैं। लाइक छोटे लेवल पे काम करना या छोटी क्वांटिटी में काम करना या छोटे टाइम पीरियड के लिए जो काम करता है। तो आगे नंबर थर्ड पे जो है Institutional Investor आ जाता है। Institutional Investor वो Investor होते हैं लाइक जो लाइक जिसने कोई अपना कोई पर्सन है पेंशन फंड से रिलेटेड आ जाते हैं। पेंशन फंड किसी ने डाल दिया है, पेंशन फंड किसी एम्प्लॉय ने अपने पैसे थोड़े थोड़े इन्वेस्ट कर रहा है, अपनी सैलरी से कट करवा के सेविंग करवा रहा है, और जब एंड पे लास्ट ऑफ उसे रिटायरमेंट हो उसे कुछ मिले, उसको हम पेंशन फंड बोलेंगे। तो पेंशन फंड एक Institutional Investor की एक टाइप है। आगे म्यूचुअल फंड आ जाता है। Mutual fund in Institutional Investor वो होती हैं लाइक जो पेंशन फंड में इन्वेस्ट कर दिया किसी ने, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया म्यूचुअल फंड में, और किसी ने लाइक प्राइवेट इक्विटी फर्म में इन्वेस्ट कर दिया, लाइक प्राइवेट कंपनी ने उसमें डाल दिया पैसा, Venture Capitalists में डाल दिया पैसा, लाइक वेंचर कैपिटल फर्म्स वो होती हैं लाइक जो नई स्टार्टअप होती हैं, नई नई कंपनीज जो आती हैं उसमें जो पैसा डालती हैं वो भी Institutional Investor में आ जाते हैं। आगे इंडोमेंट्स आ जाती हैं। इंडोमेंट्स लाइक कोई ऐसे Investor जो इन्वेस्ट कर रहे हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में या चैरिटीज़ में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो भी Institutional Investor होगा। इंस्टीट्यूशनल नाम से ही पता चल रहा है कि जो एक अदारे हैं, जो एक प्रॉपर सिस्टम बना हुआ है, ठीक है, एक ऑर्गेनाइजेशन बना है, उससे रिलेटेड जितनी भी फील्ड है उसमें जो पैसा डाल रहा है वो Institutional Investor में आ जाएगा, ठीक है। और ये इसकी कुछ types थी। आगे स्ट्रेटजिक Investor आ जाता है। स्ट्रेटजिक Investor वो Investor होता है, इसमें स्ट्रेटजिक Investor की भी आगे types हैं, जिसमें पहली टाइप इसकी आ जाती है corporate venture capital. Corporate venture capital वो Investor होते हैं, लाइक बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं जो कंपनीज़ के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, या ऐसे Investor जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ में इन्वेस्ट करें या नए नए स्टार्टअप में इन्वेस्ट करें, उसे हम कॉरपोरेट वेंचर कैपिटल बोलते हैं। आगे private equity firm like strategic investor में वो भी आ जाते हैं जो नई नई प्राइवेट कंपनीज बन रही हैं, लाइक उन्हें नज़र आ रहा है कि यार इनकी ग्रोथ हो सकती है, तो वो उसमें पैसे डाल देते हैं, उसको प्राइवेट इक्विटी फर्म बोलते हैं। आगे सोशल वेंचर कैपिटल आ जाता है जो Impact Investor में आ जाता है, जो इन्वेस्टमेंट करते हैं सोशली रिस्पॉन्सिबल कंपनीज़ के अंदर, ठीक है, जो सोशली लोगों को फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रही हैं। आगे इन्वायरमेंटल से रिलेटेड आ जाता है, इन्वायरमेंटल और जो माहौल सस्टेनेबल को प्रमोट कर रही हैं, वो इम्पैक्ट इन्वायरमेंट Investor में आ जाता है। आगे डे ट्रेडर होता है, वो भी एक Investor ही होता है, बट वो शॉर्ट टाइम के लिए लाइक ट्रेडिंग उस करता है, कोई सिक्योरिटीज़ ख़रीद ली, कोई शेयर्स ख़रीद ली है और उसी टाइम उसने सेल कर दी, उसको हम डे ट्रेडर Investor बोलते हैं, ठीक है। और आगे जो है स्विंग ट्रेडर Investor आ जाता है, जो ट्रेडिंग करता है बट शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए ना, होल्डिंग पोजीशन उसने उठाई है, जैसे फॉरेक्स में जो ट्रेडिंग करते हैं उसको हम स्विंग ट्रेडर Investor बोल सकते हैं। और आगे ग्रोथ Investor आ जाता है लास्ट पे, जो इन्वेस्टमेंट करता है हाई ग्रोथ कंपनीज़ में, जिनकी कंपनीज़ की ग्रोथ होने वाली है उसमें पैसे जो डालता है उसको हम ग्रोथ Investor बोलते हैं। तो ये कुछ types थी और कंसेप्ट था Investor का। आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.